नमस्कार न्यूस पी आर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ प्रिती जहाँ बात करते हैं स्पोर्ट्स जगत की प्रमुपाच खबरों के बारे में पहली खबर है विराज कोली के नाम दर्ज हुआ एक और सुनहरा रिकॉल जे तीनों फॉर्मिट में पचास मैं जीतने वाले पहले भारती बने आश्विन ने कुमले को छोड़ा पीछे जी हम आपको बताते हैं भारत और न्यूजिलैंड के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज का समापन मुंबई में सोंबार को हो गया टीम इंडिया ने इस टेस्ट को 372 रनों से जीत कर सीरीज 1-0 से अपने नाम कर लिया है इस मुकाबले में कई रिकॉर्ड भी बने सबसे बड़ा रिकॉर्ड की बात करें तो भारते कप्तान विराज कोहली ने बनाया है कोहली तीनों फॉर्ड मेट में 50-50 मैच जीतने वाले भारती खिलारी बन गए हैं और दूसरे और सीरीज में कमाल का प्रदर्शन करने वाली रवीचेंदर अश्विन ने अनिल कुमले को भी एक रिकॉर्ड के मामले में पीछे छोड़ दिया है बढ़ते हैं अगली खबर की और रहूल रवीड की कोचिंग में भारती टीम ने दिखाया दब वर्ड चैंपियन न्युजिलैंड को हराकर बनी दुनिया की नमबर वन टेस्ट टीम यहां विराज कोहली के नेतित वाली भारती टीम वल्ड टेस्ट चैंपियन न्यूजिलैंड को दूसरे टेस्ट में हराकर दुनिया की नमबर वन टीम बन गई है मुंबाई के वांखिरे में हुई दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने न्यूजिलैंड को 372 रन से हराया भारत ने सिरीज 1-0 से जीत कर विश्व चैंपियन में मिली हार का हिसाब बढ़ा बढ़ कर दिया है इस जीत के बाद पांच अंकों की बढ़त के साथ भारतिय टीम टेस्ट रांकिंग के रेटिंग में 119 से 124 पहुँच गई है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर मुंबई टेस्ट के बाद होगा भारतिय टीम का अईलान अंजिक रहाने हो सकते हैं बाहर जी हां कोविट-19 के नए वेरियंट ओमिक्रोन के कारण बी-सी-सी-ाई ने दक्षिन अफरिका दोरे पर होने वाली T20 सीरीज को टाल दिया था लेकिन तीन टेस्ट और तीन वंडे मैचों के सीरीज के लिए भारतिय टीम साउथ अफरिका जाएगी और अब 17 की जगा 26 दिसंबर को पहला मैच खेला जाएगा बे-सी-सी-ाई-ए-ग-म की बैठक में इस बारे में फैसला लिया गया था दोरे के लिए जल्द ही भारतिय टीम का एलान हो सकता है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर पिवे सिंदू का सपना तूटा फाइनल में मिली करारी हार जीहां भायत के स्टार शर्टलर पिवे सिंदू का वर्ल्ज टूर फाइनल्स का खिताब जीतने का सपना तूट गया है पास दिसंबर को बाली में खेले गए महला एकल के फाइनल मुकाबले में उन्हें दक्षन कोरिया की आंसी यंग के खिलाफ करारी हार मिली है आंसी यंग ने माच सिर्फ 49 मिनट में ही अपने नाम कर लिया वो फाइनल में जीती आंसी यंग के खिलाफ सिंदू के ये लगतार तीसरी बार हार है वो उन्हें एक बार भी नहीं हरा सकी बढ़ते हैं अगली खबर की ओर घरिलू मैदान पर टीम इंडिया का वर्चस्व कायम भारत घर में 9 साल से अजे न्यूजलैंड को हरा कर लगातार 14 वी सीरीज जीती है भारतीय चीब ने न्यूजलैंड को मुंबई के वानखेरे स्टेडियम में खेले गे दूसरे टेस्ट मैच में 372 रनों से हरा दिया है इस जीत के साथ भारत ने दो मैचों का टेस्ट सीरीज को 1-0 से अपने नाम किया है कानपूर में खेला गया पहला टेस्ट मैच ड्रॉ रहा था न्यूजलैंड के खिलाफ सीरीज जीत के साथ भारत ने होम ग्राउंड पर सीरीज जीतने के अपने रिकॉर्ट को भी बरकरार रखा है भारत पिछली बार 2012 में इंगलैंड के खिलाफ सीरीज हारा था जिसके बाद अलगतार 9 साल से घर में भारत टेस्ट सीरीज जीतने में कावियाब रहा है तो इस स्पोर्ट जगत में आज बस इतना ही बाकी के खबरों के लिए देखते रहे निउस पियार अगर आपने मारे चैनल न्यूस पियार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी सब्सक्राइब कर दें धनिवाद